नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी चंडीगढ़। साल 2021-22 के लिए बजट पेश हो चुका है। बजट सत्र हरियाणा विधानसभा का जो है अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है और तमाम विधायकों ने अलग अलग सुझाव दिए थे, अपने अपने हलके के मुद्दे उठाए थे और किसान आंदोलन लगातार चल रहा था, उसको लेकर भी जो है अविश्वास प्रस्ताव कांग्रेस की तरफ से लाया गया था। अब इस पूरे सेशन पर बात करते हैं, मेरे साथ हैं हांसी से भाजपा के विधायक विनोद भयाना जी। आइए उनसे बात करते हैं। भयाना साहब, आपने एक खासा मुद्दा उठाया जिला पुलिस का, जो अफसर हैं वो चले जाते हैं फिर दिक्कत आती है, क्या मुद्दा था और क्या कुछ जवाब विज साहब की तरफ से?
मैं आपको बताना चाहता हूं कि हांसी जिला 2017 में पुलिस जिला बनाया गया, माननीय मनोहर लाल जी ने ही बनाया इसको। और उससे पहले हांसी एक क्राइम रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और फिरौती की, डकैती की आम घटनाएं होने लग गई थी। तो मैं धन्यवाद भी करता हूं मनोहर लाल जी का, जिन्होंने वहां की ज़रूरत को समझा और हांसी को पुलिस जिला डिक्लेयर किया। उस दिन से एसपी बैठ रहे हैं वहाँ, बाकायदा पुलिस हेडक्वार्टर, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बन गया। मगर आज 5 साल बीत जाने के बाद भी वहाँ किसी के लिए रहने के लिए अकोमोडेशन नहीं है। उसका फिर रिजल्ट ये आता है कि शाम को 4 बजे चाहे वो डीएसपी लेवल के अधिकारी हैं, एसपी हो, वो सारे हिसार चले जाते हैं, क्योंकि उनके सारे रहने के मकान वगैरह वहीं हैं। तो इस बात का सारे ज़िले में ही इस बात का रोष था कि जब हमारा पुलिस जिला है और शाम को हमें 4 बजे एसपी से मिलना हो, 5 बजे मिलना हो या 7 बजे भी मिलना हो, तो एसपी तो हिसार है, तो फिर हमें फ़ायदा क्या हुआ ज़िले का। तो वो ही मुद्दा मैंने उठाया विधानसभा में। मेरा क्वेश्चन था कि भी क्या वहाँ अकोमोडेशन इनकी कोई रहने का मकान, घर, अधिकारियों का, पुलिस लाइन भी ज़िले में बड़ा महत्वपूर्ण होता है पुलिस का, जहाँ पुलिस के लोग हमारे रहते हैं, रिजर्व स्टाफ रहता है जहाँ, तो वहाँ कोई ऐसा कुछ था नहीं। तो मैंने आदरणीय गृह मंत्री जी से पूछा था कि इसके बारे में क्या वहाँ कोई इरादा है आपका इनके घर वर्ग बनाने का। तो उनके जवाब में जैसे शुरू में तो आया कि नहीं जी, अभी अंडर कंसिडरेशन है, अभी कोई ऐसा नहीं है। फिर मैंने इसके जवाब में कहा माननीय मंत्री जी को कि जी 5 साल से वो जिला पुलिस है, मगर वहाँ ज़िले नाम की कोई चीज़ नहीं। शाम को तो वो सब डिवीज़न भी नहीं रहता, क्योंकि सब डिवीज़न में कम से कम डीएसपी तो मिलता, वहाँ तो सब डीएसपी भी नहीं मिलता। तो इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने ज़िला बनाया ही है ज़रूरत के हिसाब से, तो वहाँ कम से कम इनके अकोमोडेशन बनाई जाए, उनके रहने के घर बनाए जाएँ, पुलिस लाइन बनाई जाए। तो उन्होंने फिर बाद में कहा कि हमने 55 एकड़ ज़मीन चिन्हित कर ली है, आइडेंटिफाई कर ली है, और बहुत जल्दी हम इस पर कार्रवाई शुरू करके कमेटी बना के और वहाँ यहाँ पुलिस लाइन भी और अधिकारियों के घर भी बनाना शुरू करेंगे।
एक जिला बनाने की आपने मांग की हांसी को।
हाँ, जैसा कि हांसी पुलिस जिला है, तो इसके साथ साथ अब काफ़ी लंबे समय से एक डिमांड उठ रही है कि पुलिस यहाँ जिला पूर्णतः यानी कि रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट बना दिया जाए। तो ये भी मांग उठ रही थी, वो भी मांग मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी के आगे उठाई विधानसभा में कि इसको पूर्णतः जिला बना दिया जाए। और उसका एक कारण है, मैं बताता हूँ आपको। हमारा इतिहासकार कहते हैं कि 1857 में जो गदर हुआ, जो हमारे लोगों ने अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी, उसमें उससे पहले 1857 से पहले हांसी जिला था, हिसार जिला नहीं था, हांसी जिला था। हांसी के लोगों ने अंग्रेजों से इतना लोहा लिया कि अंग्रेजों ने जिले का खिताब छीन लिया हांसी से, परेशान होके। हांसी के कुर्बानी के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। हमारे वहाँ एक लाल सड़क है। हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे, जब वो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे तो अंग्रेज सरकार ने उनको सड़क पे लिटा के उसके ऊपर गिरडी फिरवा दी। ये कोई वो बात नहीं है कि बनाई हुई बात नहीं है, इतिहास साक्षी है। हाँ, तो गिरडी फिरवा दी और वो सड़क सारी की सारी खून से लाल हो गई। आज भी अगर आप हांसी जाओगे तो आप पूछोगे कि लाल सड़क कौन सी है, तो आज भी वो लाल सड़क कहते हैं उसको। इसी तरह से हमारे वहाँ हुक्मचंद जैन थे, हाँ, इसी तरह हुक्मचंद जैन का भतीजा था एक मुर्तजा बेग थे, उनको क्योंकि उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, उनको डड्डल पार्क एक चौक है हमारे वहाँ, उनको शरेआम उनके घर के आगे फांसी पे लटका दिया। तो जब हांसी के लोगों ने इतनी ज़बरदस्त लड़ाई लड़ी अंग्रेज़ों के खिलाफ, तो उससे परेशान होकर के हांसी से जो जिला का खिताब था, जहाँ से वो प्रशासनिक सेवाएं चलाती थी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की, वो छीन करके हांसी को जिला की उपाधि ख़त्म कर दी और हिसार को जिला बना दिया। तो मैं ये कहता हूँ, कल भी मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी आगे ये बात रखी सारी की सारी कि उसका दंश आज तक हांसी झेल रहा है। कृपया उस दंश से मुक्त करवा के जो हांसी के मान सम्मान था उसको वापस दिया जाए और हांसी को दोबारा जिला बनाया जाए। एक मेरी मांग ये भी थी, शायद आपने नोट करी हो। इसी तरह हमारे एक हांसी सब डिवीज़न बहुत बड़ा सब डिवीज़न है, वहाँ हमारे खिलाड़ियों के लिए कोई जगह नहीं है खेलने के लिए। अगर मैं खिलाड़ियों का जिक्र करूं तो मेरे हांसी ने परमात्मा की कृपा से, मुझे फ़ख्र है उन खिलाड़ियों पे जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो खेल करके आए, चाहे वो हमारे ओलंपिक गेम्स हैं, चाहे कॉमनवेल्थ हैं, इन गेम में न केवल भाग लिया बल्कि वहाँ से पदक भी जीत के आए। मगर इतने बड़े सब डिवीज़न में आसपास भी या शहर में भी कोई खेल स्टेडियम है नहीं जो हमारे खिलाड़ी वहाँ प्रैक्टिस कर सकें। तो जब मैंने ये क्वेश्चन रखा तो शुरू में तो मंत्री जी का जवाब आया, जी अब अभी हमारी कोई इच्छा नहीं है बढ़ाने की वहाँ। तो मैंने कहा मंत्री जी मेरे यहाँ से तो बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं, उनके प्रैक्टिस के लिए फिर हम अब खेल नीति को आगे कैसे बढ़ावा दोगे? तो उन्होंने फिर स्वीकार किया कि आप जगह दें, हम वहाँ इंडोर स्टेडियम जहाँ से खिलाड़ी अपनी प्रैक्टिस कर सकें बहुत जल्दी बना देंगे। तो मैं इसके लिए धन्यवाद भी करता हूँ मंत्री जी का भी और मुख्यमंत्री जी का भी। और इसी तरह एक मेरी और डिमांड थी कि हमारा एक सेक्टर है 6, हुड्डा का सेक्टर है, वहाँ शुरू में जब वहाँ हुड्डा सेक्टर नहीं था तो वहाँ हरियाणा वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन ने गोडाउन बनाए थे अनाज रखने के लिए। अब वहाँ लगभग 20 साल से 25 साल से हुड्डा का सेक्टर डेवलप हो गया और वो हुड्डा सेक्टर के बीच में आ गए गोडाउन। तो आप समझते हैं जब गेहूं रखने का टाइम आता है तो एक सुरसरी नाम का जीव आ जाता है, वो पूरे हुड्डा के जितने रिहायशी मकान है सब में घुस जाता है और बड़ी भारी दुर्गंध उठती है, लोग वहाँ बड़े परेशान हैं। तो मैंने कहा जी ये लोगों की समस्या है, गोडाउन यहाँ से हटा लीजिए, कहीं और बना लीजिए, यहाँ तो आबादी हो गई। तो मंत्री जी ने जवाब दिया कि हुड्डा तो बाद में बसा है। तो मैं ये कहता हूँ हुड्डा बाद में बसा है, बसाया तो सरकार ने है, अनऑथराइज्ड कॉलोनी तो है नहीं भाई, हमें पहले सोच के बसाना चाहिए था। अगर समय के अनुसार किसी चीज़ की डिमांड होती है तो वो पूरी करनी चाहिए, जनहित में, पब्लिक इंटरेस्ट में सरकार हमेशा कार्य करती है। और वो महंगी जगह है, जहाँ वो जगह को आप कहीं और यूटिलाइज, कहीं और यूज़ कीजिए, कमर्शियल कीजिए, रेजिडेंशियल यूज़ कीजिए, वहाँ कोई और अच्छी जगह ले करके वहाँ गोडाउन बना लीजिए। तो उसका भी मंत्री जी ने मुझे विश्वास दिलाया कि आप हमें कोई जगह सुझाएं ताकि हमारे गोडाउन भी ठीक ठाक चल जाए और वो जगह भी हम ठीक। मतलब कुल मिला के मैंने जितने भी क्वेश्चन रखे मेरे हलके के लिए, सबका संतोषजनक जवाब मिला और मुझे उम्मीद है कि सरकार इस पर पूरी तरह से कार्य करेगी।
बिल्कुल संतोषजनक जवाब आपको मिला। कहीं ना कहीं सरकार को ये भी संतोष मिला कि अविश्वास प्रस्ताव लंबे वक्त से कह रहे थे कांग्रेस की अविश्वास प्रस्ताव आएगा और आपका जो है 55 वोट आपके साथ थी और अविश्वास प्रस्ताव के विरोध में थी। अब आपको लगता है कि इसके बाद स्थिति तो साफ हो गई कि विधायक जो हैं वो सरकार के साथ हैं, जनता भी साथ होगी, किसान आंदोलन लगातार जारी है, समाधान निकल पाएगा?
देखिए, कोई भी समाधान निकले, समाधान निकलना चाहिए, क्योंकि जो ये किसान आंदोलन चल रहा है वो हर वर्ग के लिए मैं समझता हूँ कोई अच्छी बात नहीं है। जैसा भी हो, वैसे तो ये बड़े लेवल की बात है, हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी भी, मैं नेचुरली बात है, कुदरती बात है कि वो चिंता कर रहे होंगे और जल्दी ही इसका कोई ना कोई हल भी निकलेगा, ऐसा मेरा अनुमान है। मगर जहाँ तक मैं समझता हूँ कि इसमें कांग्रेस पार्टी राजनीति भी कर रही है। अगर आप देखेंगे तो धरनों पे किसान कम बैठे हैं, कांग्रेस पार्टी के नेता ज़्यादा बैठे हैं। जो सही मायने में किसान है वो तो खेत में काम कर रहा है और जो राजनीति करने वाले हैं वो धरने पे बैठे हैं। तो मेरा उनसे भी निवेदन है कि ये प्रदेश की तरक्की के लिए ये कुछ ठीक नहीं है और वो भी और केंद्र के नेता भी मिल बैठ के, वार्तालाप भी बंद नहीं होनी चाहिए, मिल बैठ के कोई ना कोई इसका हल निकाल लें।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो हांसी से विधायक विनोद भयाना मेरे साथ थे और उन्होंने जो जो सवाल अपने हलके के उठाए हैं उसे लेकर बात की। मैं हूं देवेंद्र, कैमरा के पीछे मेरे सहयोगी रिंकू। नमस्कार।